आज मैं आपको एक ऐसी विधि बताऊंगा और एक ऐसा शक्तिशाली shabar mantra बताऊंगा जिसका जाप करके आप अपने घर को बांध सकते हो और आपका घर इतना शक्तिशाली तरीके से बांधा जाएगा इस मंत्र के ज़रिए कि कोई भी नेगेटिव शक्ति, कोई भी बुरी शक्ति, आपके दुश्मन का वार, कोई तांत्रिक क्रिया, कोई चौकी, कोई विद्या, कोई भूत प्रेत पिशाच डाकिनी शाकिनी, कोई भी नेगेटिविटी आपके घर में घुस ही नहीं सकती अगर आप इस क्रिया को तरीके से करते हो जैसे मैं आपको बताता हूँ। जो मंत्र मैं आपको बताने वाला हूँ ये मंत्र माता काली का shabar mantra है और इस मंत्र के ज़रिए घर का बंधन किया जाता है, स्थान का बंधन किया जाता है, स्थान विशेष का और घर का बंधन किया जाता है। अब करना कैसे है, क्या क्या चीज़ें आपको करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो आपको, आप जहाँ पर भी रहते हैं, जिस घर में आपको ऐसा लगता है कि भूतों का वास है, प्रेतों का वास है, या बार-बार कोई वार करता रहता है, बार-बार कोई बुरी शक्ति घर में आती रहती है, उस स्थान का आपको चुनाव कर लेना है। चुनाव करने के बाद में आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो आपको शुद्ध हो जाना है। शुद्ध होकर के, पवित्र होकर के स्नान कर लेना है आपको। अगर स्नान नहीं कर सकते तो हाथ मुंह धो करके आपको आसन के ऊपर बैठना है। आसन के ऊपर बैठना है और आपको चार लोहे की कीलें आपको लेनी है। चार लोहे की कीलें लेनी है आपको और चार नींबू आपको लेने हैं। ठीक है, ये चीज़ें आपको अपने सामने किसी भी पात्र में, किसी बर्तन में आपको रख लेने हैं। अब उसके बाद में आपको क्या करना है कि सामने रख करके जो मंत्र मैं आपको बताने वाला हूँ और जो मंत्र आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा होगा, स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा मंत्र, उस मंत्र को आपको तीन बार बोलना है। तीन बार बोल करके आपको उस सामग्री के ऊपर फूंक मारनी है जो आपने अपने सामने रखी है, जिससे आप अपने घर का बंधन करोगे। फूंक मारने के बाद में आपको क्या करना है, वो सारी चीज़ें आपको ले लेनी है। ले जाने के बाद में आपको अपने घर के चारों कोनों में, यानी कि पूरब दिशा में, पश्चिम दिशा में, उत्तर दिशा में और दक्षिण दिशा में एक एक कील आपको गाड़ देनी है। ये क्रिया आप कहाँ पर करोगे? आप ये क्रिया अपने घर की छत पर पे भी कर सकते हो। छत पर जा कर के, छत पर जा कर के आप चारों दिशाओं में एक एक कील आपको गाड़ देनी है। अगर छत पर व्यवस्था नहीं बन पा रही आपकी जाने की, तो आप जहाँ पर भी रहते हो वहाँ पर आपको चारों दीवारों पे, पूरब की दीवार पे, पश्चिम की दीवार पे, उत्तर की दीवार पे, दक्षिण की दीवार पे मंत्र को पढ़ करके आपको करना, कील कैसे गाड़नी है उसके बारे में आपको ध्यान देना है।
आपको सबसे पहले नींबू रखना है। नींबू रखने के बाद में उस नींबू के ऊपर आपको कील रख करके और हथौड़ी से आपको वो कील गाड़नी है, यानी कि वो जो कील है वो नींबू को चीरते हुए जाएगी दीवार के अंदर। इस तरीके से आपको गाड़नी है और मंत्र को एक बार बोलना है। मंत्र को बोलना है आपको। मंत्र को बोलते बोलते आपको कील ठोकनी है दीवार में नींबू रख करके। इस प्रकार से आपको चारों दीवारों पे करनी है। आपके घर का बंधन हो जाएगा और कोई भी बुरी शक्ति, कोई भी दुष्ट शक्ति आपके घर में कभी भी प्रवेश नहीं कर पाएगी।